यह जी गिल साब का टेंट है और यह देखें जी के बिलकुल हवा के प्रेशर से यह टेड़ा हो चुका है टेंट और यह गिल साब की टंग ही बाहर आई हैं यह जी वो गरीब और सुच्वेशन बनी विस जी मैं आपको साइट से दिखाता हूँ यह देखें जी लिला और यह जी और जो टेंट इनने बिचाया था इधर इस पैनफलक्स के उपर बिचाया थ भाँकता है यह लागी है रहा कि सार्ही रात बीचाने किस हीं ले दे रहे हैं और गीस से सिलिप होते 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 टेंट वहां पहूंच चुका है और तक जो है आपको चांद दिखाएं जी चांद कहां पर है यह है जी चांद फुल मोन नाइट थी बहुत इंजाय किया अभी हमने चाय बनाई है गर्म गर्म चाय भी है और वीवर्स गिल्स आपका टेंट ऐसा टेंट यहादगार टेंट होता है रोज रोल नहीं मिलता तो मैंने आपको दिखाएं जी यह देखें बार का क्या अलुआ है इसकी राड का यहां लगी भी इसकी राड पूरी यू बन चुका है फुल यू बना हो रहा है जी वीवर्स तो मैं अब उपर आया हूँ यह पहाड चड़कि आपको दिखाने के लिए यह में डैम है और यह इसका जोड है इस नोक के परली तरफ नका है असलिए बहुत सारे शिकारियों को नहीं स्पोर्ट का पता नहीं होता तो नए बिगनर्स को सुरी मैं उस्तादों की बात नहीं करो तो मैं बिगनर्स के लिए वीडियो बना रहा हूँ ताकि उनको स्पो कबूतर पाड़ी केलने के शौकीन है और समझते हैं कि कबूतर पाड़ी बहुत अच्छी गेम और कबूतर पाड़ी होती भी है उसका रीजन क्या के माँ पानी बहुत गहरा है जाल पटी नहीं लग रही जाल अगर लग भी जाए तो उतनी उसका अफेक्टेट नहीं होता यह देखें इस तरह से बैट बने वाँ यह नोग बहुत अच्छी बैट बना हुआ बैटने की जगह है नीचे लेकिन यहां पर चल कर आना बहुत मुशकिल है यहां तक क्यूंकि गोल पत्तर पर चल कर आना पड़ेगा इस किसम का पत्तर है लेकिन जब पानी इस पौर तक उपर से गैमबल की सक्स कमी मैसूस हो रही है दोस्तो। काश में गैमबल लेया होता, ये नीचे मेरे राड लगे में जी, वो मेरा समान है, उसे नीचे राड लगे में चार, मेरा कैमरा शायद केप्चर नहीं कर पा रहा होगा। एक बहुत इंपोर्टन बात मैं आप लोगों को यहां और बताना चाहता हूँ कि बेड बिलकुल किलियर है क्रिस्टल किलियर बेड है एक भी डोर अभी तक नहीं फसी है अगर हलकी फुलकी इस किसम के पत्थर में अड़े में फस भी जाये तो हलका का जोर देकर निकल आती है क्लीन बेड है यानि मचली को चारा बड़ी दूर से नजर आ रहा है एक मैं आपके लिए इंफर्मेशन लोड करूंगा पॉइंट की वो देखें नला दूर तक गया हुए और इसी तरह यह नला इस तरफ अंदर जा रहा है वो बिल्डिंगों से हम निकल कर आये थे इसकाद सूरज निकला वाए शायद इस तरफ कैमरा इतना क्लिर ना दिखा था कि अब देखे कैमरा दिखा रहा है सूरज निकला वाए और मैं उपर स्पेशली चल के आया हूँ आपको दिखाने के लिए कितना खुबसूरत मनजर है और कितने खुबसूरत पॉइंट है परले किनारे के साथ बैठना नमुंकिन है क्योंकि बहुत ज़्यदा सिलूपरी है इस साइड पर थोड़ा बैठना एज़ी है अब हम चलेंगे नीचे की तरफ और मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं कितना चल कर आए हूँ बलकि एक काम और करते हैं वीवस मैं यहां से स्टेप गिनना चुरू करता हूँ और हो सकता है कि मुझे वीडियो शॉट करने के लिए फास्ट करने पढ़ने तो आखरी स्टेप मैं छोड़ दूँगा और मैं पताऊंगा कि मैंने कितने स्टेप शुरू किये फर्स्ट एक दो तीन गिनके मैं कॉंटिनूसली गिनता चला जाऊंगा अब यहां से में उतरना शुरू करूंगा और मैं स्टेप किनूंगा और हो सकता है बीच में कुछ मिसिंग हो तो मैं एंड में जाके फिर आपको पतला देगा एक, दो, तीन, चार, ओ, तेरी, नू, यह जिनाब पत्थर बहुत खतलनाक है पाँच, चूबश, शूबश, तीन, तीन, लूश, तयरह, भार, टीन, जोट, पत्र, सोर्ष, तारह, तारह, अनएट, इस एकईस, बाइस, यह तेज, टेज, देज, शुबश, बत्चिस, च्भ'd decor, श्रवश, डवश-च्छ्च्ट, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 51, 52, 53, 54, तो वीवर्स ये हैं मेरे रॉड यहां से हम उतर के आए हैं, एक्जेक्ट 54 स्टेप्स, मतलब कदम में उतरा हूँ, अंदादा आप खुद लगा ले, अगर मेरा कदम डेड़ फुट का है, और आइडियल साइज जो डेड़ सब, सब डेड़ फुट या सवा फुट का होता है तो 70 से 75 का फुट जो है, उतर के हम बैठे हुए हैं, पानी ना उतराई पे है, ना चड़ाई पे है, रुका हुआ है, बैड नीचे बिलकुल साफ है, पानी के अंदर बिलकुल साफ है, कोई डोर नहीं फसी, बहुत आइडियल स्पॉट है, हमने चार अडे लगाए हुए ह चार चार रॉडो के